अस्सलाम वालेकुम उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। चलिए आज बनाते हैं शाही पनीर मसाला। पहले हम एक कढ़ाई में बटर डालेंगे, फिर हम पनीर को धो देंगे। प्याज और टमाटर को इस तरीके से काट लेंगे, फिर बटर में प्याज को डालेंगे, फिर नमक डालेंगे, फिर टमाटर डालेंगे, फिर अदरक लहसुन पेस्ट काजू डालेंगे, फिर थोड़ा सा पका लेंगे। फिर हम इसके बाद कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, फिर लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, फिर गरम मसाला पाउडर डालेंगे। मिक्स करिए इसको अच्छी तरीके से। आप लोग देख सकते हैं थोड़ा सा पानी डालेंगे तो अपन ग्राइंड करेंगे इसको। मेरा पेस्ट अच्छे से ग्राइंड कर ली हूँ मैं, अब ये ग्राइंड हो गया है। कढ़ाई में बटर डालिए, तेज़पत्ता, इलायची, दालचीनी डालिए। आप लोग देख सकते हैं माशाल्लाह। थोड़ा सा ये भुने के बाद ब्राउन कलर हो गए बाद हल्का सा ये पेस्ट डालेंगे। थोड़ा सा पकने दीजिए, फिर नमक डालेंगे। नमक अपने हिसाब से डालिए ताकि ज़्यादा ना होना ना कम होना। मेरा पनीर डाल रही हूँ मैं, थोड़ा सा पकने दीजिए। आप लोग देख सकते हैं मेरा पनीर मसाला तैयार हो गया है। माशाल्लाह माशाल्लाह। कहता तो हर कोई है, जायका किसी किसी के हाथ में आता है। आप इसको रोटी के साथ भी खा सकते हैं, चावल के संगत भी खा सकते हैं। इतना ज़बरदस्त पनीर मसाला बना है मेरा, माशाल्लाह माशाल्लाह।
yummy yummy बना है। खाने में भी बहुत मज़े का है, लज़्ज़तदार मज़ेदार है।
अगर ऐसे ही रेसिपी आसान तरीके से चाहिए तो कमेंट कीजिए, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। अगले वीडियो में मिलूँगी मैं आप लोगों के साथ। अल्लाह हाफिज़।